जय हिंद मित्रों, आ, इस वक्त हम मौजूद हैं कोरबा ज़िले के सीतामढ़ी क्षेत्र में और सीतामढ़ी में आ, मालती दीदी के निवास स्थान पर हैं। एक्चुअली में मालती ही दीदी नहीं वरन कई यहाँ पर लोगों का समावेश है। हम आइए जानते हैं कि किनका समावेश है, कौन-कौन लोग रहते हैं और क्या उनका धर्म है। एक्चुअली में हम बात कर रहे हैं मालती दीदी जो किन्नर हैं और उन्होंने अपने कार्यशैली से, अपने स्वभाव से, अपने आचरण से पूरे जिलेवासियों के दिलों में स्थान भी पाया है। आइए, कुछ क्षेत्र में ऐसी धारणाएं हैं कि किन्नरों को मरने उपरांत क्या होता है उनका, या फिर उनकी जीवन शैली क्या होती है, उनकी इच्छाएं क्या होती हैं, क्या उनका भी विवाह होता है, ये ऐसे सवाल जो है वो मन में भटकते हैं और उनके सवाल ढूंढने का हम प्रयास करेंगे कि किस तरह से उनकी जीवन शैली होती है और क्या वे भी सम्मान के भूखे होते हैं, उन्हें भी सम्मान की आवश्यकता है कि नहीं है। देखिए, तमाम सवालों के जवाब देने के लिए यहाँ पर आ, मालती दीदी यहाँ पर मौजूद हैं और यहाँ उनकी मेहमान आ, जो हैं वह भी मौजूद हैं, आरती साहू जी, शर्मा जी, आरती शर्मा जी।
और ये हमारे गद्दी को भी भैया तो हमारे गद्दी लोगों को आशीर्वाद देके सिक्का देते हैं।
जी बहुत बढ़िया, इस पर भी हम आएंगे, ए, आ, यह स्टोरी बनेगी। और मैं आपसे सर्वप्रथम आप चूँकि कोरबा से ही हैं तो मैं आपके पास आऊँगा और यह आप मुझे बताइए और दर्शकों को बताइए, वैसे तो आप परिचय की मोहताज नहीं हैं, आपको हमारा पूरा ज़िला जानता है कि आप किस तरह से यहाँ पर हैं। तो दीदी हमारा पहला यह सवाल है, पहले तो आप दर्शकों को आप परिचय दीजिए।
जी, मैं जिला कोरबा वार्ड नंबर दस संयुक्त महामंत्री कांग्रेस परिवार से मालती किन्नर मेरा नाम है।
जी आ, तो मित्रों आपने मालती दीदी का परिचय देख लिया। अब एक सवाल उठता है कि यहाँ पर किस समुदाय के, किस धर्म के और किन्नर रहते हैं। दीदी, क्या एक ही जाति, एक ही धर्म के किन्नर रहते हैं आपके साथ सब?
अब देखिए, अभी तो कोई मोमिन में आ जा रहे हैं और कोई मतलब पंडित के धर्म पे आ जा रहे हैं, पर हमारे मतलब परंपरा है, जो भी परंपरा है हमारे जो इस्लाम कबूल में जो मिट्टी होता है ना, वही परंपरा हमारे मिट्टी होता है।
जी। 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 यहाँ पे।
हाँ, आज भी अब पूरा भारत में होता है।
हाँ, हाँ, अच्छा।
हम्म। और जो अभी जैसे लक्ष्मी त्रिपाठी है, अभी सनातन धर्म अपनाया है, अब उसका आगे की मर्जी है कि पूरी होने के बाद पूरी होने के बाद उन लोग मिट्टी दे सकते हैं कि जला दे सकते हैं, उसको हम कहा नहीं जाए।
हम्म। जी, जी। हम्म। जी। जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
जी।
माने आपके कहने का मतलब यह है दीदी कि तमाम धर्म के लोग यहाँ पर रहते हैं। या एक भवन किसी भी जाति का हो, किंतु यहाँ पर एक ही जाति हो जाती है, वह हमारे किन्नर धर्म, किन्नर जाति के लिए।
हाँ, हमारी हमारी जो भी आते हैं, बारह जात के किन्नर आते हैं, सबको हम एक जात करते हैं। सलाम दुआ से बात होती है।
जी।
अगर किसी जजमान के घर जाएं तो राम राम बोलते हैं, नहीं तो हमारे घर परिवार आंगन में जो भी उठे बैठे सब हमारे सलाम दुआ से बात होती है।
जी, यह जो भवन है, आप आपके निवास के ठीक सामने किन्नर भवन, मालती किन्नर भवन लिखा हुआ है। तो इस भवन में जो किन्नर रहते हैं वह हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई हर धर्म के लोग होते हैं, किंतु जैसे ही वह आते हैं तो वह हमारा एक अपना एक धर्म को निर्वहन करते हैं।
हाँ, किन्नर धर्म।
और आप यहाँ पर क्या हैं?
जी,
आप इस भवन में रहते हैं बतौर किस पद पर और किस क्या नज़र से आपको सारे किन्नर देखते हैं?
हाँ, मेरे से पूछो, मैं बताता
नहीं, मैं जिला कोरबा का थर्ड जनरल का अध्यक्ष हूँ।
अच्छा, और इस स्थान पर आपको किस नज़र से और क्या सम्मान, क्या एक पद, आप लोग भी का एक पद होता है, हमने ये जाना है।
जी।
तो आ, मैं दीदी से जानूंगा कि आ, दीदी आप दर्शकों को परिचय दीजिए।
मैं आरती शर्मा, छत्तीसगढ़ बिलासपुर से, जिला कोरबा में रहती हूँ। सहयोग मंत्री महामंत्री मालती बाई किन्नर, जो हमारी कोरबा की हेड है और इस घर की हेड है, मालक है कोरबा की और इस मकान की, इस भवन की।
मालक मालक।
यहाँ कोई भी किन्नर आते हैं, इनके दरवाजे में आते हैं, होली दिवाली सब मेहमान आते हैं यहाँ और अपना जितना दिन मर्जी पाए भवन में रहते हैं और फिर अपने अपने चले जाते हैं। बाकी इस जगह में आके इनके जो चेले नाती हैं और सभी एक ही धर्म है, किन्नर में आके किन्नरी में जीना है, किन्नरी में मरना है, उसके आगे और कुछ नहीं है। और शादी हुआ, बच्चा हुआ, जहाँ शुभ काम हुआ हम वहाँ दुआ देने जाते हैं। जो भी जजमान से मिलता है हम लड़कियों का, बच्चों का शादी करवाते हैं। कोई भी जो विधवा हो, जिसके माँ बाप नहीं है, सब काम हमारी सहयोग महामंत्री मालती बाई किन्नर जो कोरबा से है, जो यहाँ रहती है, उससे सब काम दान दक्षिणा जिसको भी देना है इस घर मकान से सब कुछ मिलता है।
जी।
हिंदू है, मुसलमान है, सिख है, ईसाई है, उनके लिए दरवाज़ा एनी टाइम खुला रहता है। हमारे घर में आ सकते हैं, कुछ मदद भी मांग सकते हैं, खूब मदद करती है मेरी गुरु।
जी।
धन्यवाद।
जी दीदी, एक सवाल जो रहता है, चूँकि जीने और मरने की बात किया है हमने, तो जीने पर सवाल करते हैं कि तमाम धर्म के लोग हमारे पास होते हैं किन्नर, तो यदि वह हिंदू हो तो क्या अपना पूजा पाठ करता है यहाँ?
हाँ, हमारे यहाँ मंदिर में भी मंदिर है, यहाँ दो दो मंदिर है। एक अभी ऊपर में उद्घाटन होने वाला है, शाही मंदिर शंकर जी का, पीछे में माता रानी का है। और इधर अंदर में हमारे बाबा हैं जो हमारे बुजुर्ग हैं, उनका गद्दी सजा हुआ है, हमारे गुरु जी का भी गद्दी सजा हुआ है।
जी जी।
तो यहाँ सभी धर्म आ सकते हैं और सभी धर्म के लोग आते हैं और सब एक माँ के बच्चे जैसे सभी रहते हैं और सब खुश रहते हैं यहाँ।
अच्छा। जी। हाँ। और यहाँ पे जो गाइडलाइंस होते हैं, जैसे कि इसका पालन करना चाहिए, एक अनुशासन से रहना है, उस अनुशासन का पालन कौन करवाता है? क्या मालती दीदी?
हाँ, मालती जो हमारी गुरु हैं और यहाँ की हेड है, वो इनके बात सुन के हम रहते हैं। और हम आज जैसे आप लोग अपने बच्चे को डांटते हो, चिल्लाते हो, ये ना ये करो वो करो, इस तरह हमको समझाते हैं। और जहाँ भी हम रहें, हमारे गुरु जो भी है, हमारी माँ बाप जैसे अभी मालती बाई किन्नर है और हमारे माँ बाप के पास भी रहते तो भी डांटते चिल्लाते, वो हमारे सब कुछ है और उनका बात हमारा मानना एक धर्म है।
आपने माँ बाप का जिक्र किया तो क्यों ना एक सवाल पूछता हूँ आपसे, आ, क्या माता पिता की याद आती है आप सबों को?
हाँ, मैं तो अपने माँ बाप, मेरी मालती गुरु को ही देख लो, उनकी माँ भी यहीं रहती है तो चल नहीं पाती है, उनकी ये सेवा करती है। आगे रूम में उनके लिए लेटरिन बाथरूम जो भी है, पैर हाथ से तो चल नहीं पाती है, उनके लिए भी सब है और सेवा करते सब अपने अपने माँ के यहाँ जाते हैं आते हैं। और माँ बाप का तो आज माँ बाप का भी ये पूरा कर देती है, फिर भी आते हैं जाते हैं, जो हमसे बनता है माँ बाप के लिए करते हैं।
क्या कभी आ, ऐसा हुआ कि आप सबों को उनकी याद आई, आप सब गए, या कभी ऐसी याद आई उनको आपकी, तो आपसे कभी मिलने आप सबों से कभी किसी के भी किन्नर के कई ऐसे परिजन माँ बाप आए क्या कभी मिलने?
ये ये सुन, एक क्वेश्चन मेरे से पूछो।
आ, मैं आपसे पूछता हूँ। जी
हाँ सुनिए, पहले के ज़माना क्या था, निर, निर्धाई था, है कि नहीं? निर्धाई था और जाति प्रॉब्लम था, है कि नहीं? पहले सौ साल की बात कर रही मैं, सौ साल पहले।
जी जी, सौ साल पहले, जी जी
हाँ, तो जाति प्रमाण प्रभाव थे और निर्धाई थे, और अब के जैसे बेटा भी नहीं मानते और माँ भी नहीं मानते।
जी।
माँ क्या बोलते, चाहे हमारे बेटे अंधे हो, चाहे लंगड़े हो, चाहे इजड़े हो, चाहे कुछ भी हो, औलाद है हमारी, है कि नहीं? पहले के लोग अनपढ़ अनपढ़ थे, पढ़े लिखे पढ़ाई लिखाई नहीं करते थे, और अब के लोग पढ़ लिख के कोई पुलिस बन रहे हैं, कोई डॉक्टर बन रहे हैं, कोई वकील बना है, कोई टीआई बना है, कोई जज बना है।
मैंने कहीं ना कहीं यह है कि जो रूढ़िवादी थी, जो अज्ञानता था, जो अनपढ़पन थी, वह कहीं ना कहीं समाप्त हुई है। अब पढ़े लिखे लोगों की संख्या बढ़ी है तो कुछ ना बदलाव आया है।
हाँ वो जे वो जो अनपढ़ था पहले का वो पूरा बदलाव आ गया है। और फिर जैसे लोग बाग पहले सौ साल पहले हमें देख के भगते थे जनते, अब तो जनता अपना रिश्ता से अपना लिए हैं।
हम्म, हम्म। जी, जी,
हम मतलब किसी को कोई बोलेंगे मौसी, कोई बोलेंगे दीदी, कोई बोलेंगे बहन करके, ये रिश्ता थोड़ा और आगे हो गए हैं ना, तो थोड़ा माँ बाप की याद और थोड़ा कम आती है।
जी, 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 कम आती है क्योंकि लोगों में जागरूकता आ जाने से आप लोगों के प्रति सहानुभूति, प्रेम, स्नेह, आदर सब चीजें शिक्षा के वजह से आ रही हैं।
अब देखिए अभी किसी का बच्चा का शादी होंगे, उसके घर हम नाचने जाते हैं, अगर हमारी प्यार रहेंगे तो हमें कारट लेके न्योता देने आते हैं, उसमें शामिल के मतलब उनके समाज के अंदर हम जाके खड़े होते हैं, हमारा मान मर्यादा अदा करते हैं, मालूम है।
जी, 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 जी,
तो फिर हमको ना मतलब घर का भावना से बहुत कम सोच है।
जी। आ, एक सवाल आप ही से मैं क्यों ना पूछ लूँ कि लोगों में यह धारणा है कि आ, आ, किन्नर जब उनकी मृत्यु होती है तो आ, कहीं ना कहीं उन्हें आ, चप्पल से मार कर विदाई देना या ऐसी कुछ चीज़ें, धारणा लोगों में ऐसी सोच है, तो कितना किस हद तक यह सच है, क्या होता है?
नहीं, जैसे 500 साल का जो पंडित रहता है ना, उस टाइप डोली सजा के हमारे किन्नर को ले जाते हैं और मतलब हमारे काम क्रिया सबको हो जाते हैं। फिर जब हमारे पास पैसा होता है ना, तो पूरा भारत को किन्नर को बुलवा के फिर दस दिन तक ना, चाहे आप सम्मेलन का हो चाहे पुण्यतिथि का हो, उसका हम लोग जज जज मनाते हैं।
अच्छा, और शव को क्या दफनाया जाता है या जलाया जाता है?
नहीं, दफनाए जाते हैं।
अच्छा,
हमारे हमारे हर जो हमारे असली किन्नर रहता है उनका कब्र बनता है।
अच्छा, जो कब्र में, जी,
जैसे घर जैसे घर बनता है ना, उस टाइप घर बनता है। और मरने के भी बाद में उनके ऊपर अगरबत्ती लोभान धूप जल जी हम्म।
अच्छा, एक तरह से समाधि दी जाती है। अच्छा, पूरे
तो उसमें भी मरने के भी बाद में ना लोगों को आज हम आपको दुआ दिए हैं, कल इस दुनिया पे नहीं रहेंगे तो चल मेरे पापा को कोई दुआ देंगे हो करके आपके औलाद अगर हमारे कब्र को देख लेंगे तो प्रणाम सलाम करने जाते हैं।
जी, जी, तो ये पूरी अ, अ, जो है रिस्पेक्ट के साथ, आदर के साथ एक किन्नर अपने साथी जो कि मृत हो जाते हैं उसके शव को अ, ले जाकर विधिवत उसे दफनाया जाता है और उनकी समाधि दी जाती है कि भविष्य में भी उनके दीप प्रज्वलित करना, आस्था और उनको याद करने की इच्छा अगर आप में हो तो आप वहाँ पर जाकर दीप प्रज्वलित करके उन्हें याद कर सकते हैं। एक और सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आप सब एक अलग इसमें आ, किन्नर जो अलग एक मानव का थर्ड जेंडर कहा जाता है, अलग जेंडर से हैं, तो आ, समाज में जैसा कि अब शिक्षित लोग हो गए हैं तो आपने पहले बताया कि अब हमें थोड़ी इज्जत और प्रतिष्ठा की नज़र से भी देखे जाना लगा है, किंतु जब यहाँ पे आप लोग रहने लगे तो इच्छाएं, चूँकि हम घर से दूर हो जाते हैं तो किस पर ज़्यादा फोकस होती है, क्या कुछ खरीदना पसंद करते हैं, क्या जीवन शैली रहना पसंद करते हैं कि इसी जीवन शैली में मुझे रहते तो हम और अच्छा लगता, क्या कुछ खरीदना पसंद करते हैं?
नहीं देखिए, जैसे बच्चे वाले होते हैं ना, तो जाके मतलब ये लेंगे अपने बच्चे के लिए, वो लेंगे, ये लेंगे करके कहते हैं ना, हम उन बच्चे के लिए ना, उन बच्चे के लिए दुआ के लिए बस हमें मतलब पूजा पाठ के सामान याद आता है। हर दुकानों हर शहर पे जाएंगे तो कहीं हम अगरबत्ती ले लें, कहीं हम तेल ले लें, कहीं हम घी ले लें, कहीं कोई प्रसाद ले लें कि लोगों को खिलाएं।
शौक श्रृंगार के लिए क्या आप लोग क्या खरीदना पसंद करते हैं?
नहीं, शौक श्रृंगार के लिए तो जजमान हमारे पूरा कर देते हैं, जो मांगते हैं, सोना से लेके चांदी से लेके कपड़ा से
अच्छा, ज्यादा क्या पसंद है, सोना, हीरा, चांदी, क्या आप पसंद करते हैं पहनना?
नहीं नहीं, हमारे तो समाज को पूरा सोना ज़्यादा पसंद है जी, सोना ज़्यादा पसंद है, रहन बहन अच्छे से पसंद है, साफ सफाई अच्छे पसंद है कि लोगों के घर जाके हम उनके सोफा में बैठते हैं तो लोग हमारे भी घर पे आके साफ सफाई देख के हमारे भी घर पे बैठें और हमारे हाथ के पानी पिए, कुछ भोग बने तो भोग हमारे हाथ से खाएं और जनता खाते हैं, पानी पीते हैं।
अच्छा, ज्यादा पसंद है। जी जी,
मतलब जनता पहले जो देखते थे उस रूप से अभी नहीं देख रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम जैसे ही प्रवेश किए आपने पानी की बोतल आगे बढ़ाई, हम स्वतः सबसे पहले आपके घर में पानी पिया हमने, और हम भी स्वयं भी इज्जत से दीदी ही प्रमोद करते, आपको जो है संबोधित करते हैं दीदी से। आ, दीदी एक सवाल यह है कि आ, आप सब आ, रहते हैं एक साथ, एक मित्र जैसे एक परिवार बन जाता है, एक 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 छत के नीचे आप सब जो है तमाम धर्म के लोग एक साथ रहते हैं, जहाँ पर एक धर्म का दूसरा धर्म का व्यक्ति आपस में झगड़ा कर रहा है, विवाद करता है, लड़ता है, वहीं तमाम धर्म के लोग एक ही छत के नीचे रहते हैं, तो कहीं ऐसा धर्म का चीज कभी तो सामने ऐसा तो नहीं आता, आपस में कोई लड़ाई झगड़ा तो ऐसा कभी नहीं होता बात?
नहीं, थोड़ा थोड़ा होता है, थोड़ा बातचीत नहीं, धर्म के लिए नहीं होता है।
किंतु धर्म के लेकर नहीं होता।
जैसे किसी को बोल दें कुछ काम करने के लिए, उठने के लिए, हमारी आदत है सुबह छः बजे उठने की। छः बजे उठने का, सब कोई नहाएंगे धोएंगे, फिर अगरबत्ती चिराग लेके पूजा पाठ करेंगे सारे जजमान के बाल बच्चे के लिए, रोजी रोटी के लिए, उनके धंधा पानी के लिए, उनके शरीर के लिए, तो उनके घर हम जाएं तो हमें भी मान मर्यादा अच्छे करें, क्या आज तुम्हारी दुआ काम आए हम। जी।
आ, दीदी आ, मैं अब तकरीबन आखिरी सवाल की तरफ दो, दोनों से एक एक आखिरी सवाल मैं पूछना चाहूँगा। एक सवाल आ, यह है, जरूर जरूर दीदी वहाँ भी मैं जाऊँगा।
और हमारे करने के बारे से भी
आ, एक यह चीज़ है कि आ, कोई ऐसा सोच आ, जैसे कि आ, क्या कभी आप लोग किन्नर होते हुए भी किसी के प्रति अट्रैक्ट होना या कभी विवाह या कुछ ऐसी चीज़ों की अंदर से इच्छा होती है क्या?
नहीं होता है सर, अभी सबका शादी हो रहा है किन्नर लोगों का, देखिए नहीं, अच्छा बताइए, अभी अब तो अब देखिए पैसा है तो सब चीज़ है भैया, और पैसा नहीं तो कुछ नहीं है।
तो अंदर से एक भावना रहती है आप सबों की। जी
देखिए डॉक्टर तो ऐसे भगवान हो गया है कि का क्या से क्या कर दे रहे हैं, है कि नहीं?
जी बिल्कुल बिल्कुल, अभी तो जी
अगर जो बच्चे वाले नारी है ना, तो उसके बराबर हम भी बच्चे पैदा कर सकते हैं, लेकिन हमको इला अवश्य नहीं है ना, क्योंकि हमको शर्म है।
जी कर सकते हैं। जी अच्छा अच्छा, माने एक लिहाज के वजह से, हाँ
लिहाज को जैसे नहीं, नहीं तो हम भी डॉक्टरी करके हम भी नारी के जैसे बच्चा पैदा कर सकते हैं।
माने जेंडर जो परिवर्तन जो होते हैं, जो डॉक्टर अभी जो साइंस ने डेवलपमेंट किया है, तो एक तरह का उस डेवलपमेंट का हम भी लाभ उठा सकते थे, किंतु नहीं उठाते हैं।
नहीं तो फिर हम भी माँ बनते हैं किसी का बच्चा को लेके गोद में।
हाँ, गोद लेना।
हाँ जो हाँ गोद में अगर दो दिन का भी बच्चा रहेंगे, कोई बोलेंगे कि दीदी इनको ले ले करके, तो हम ले लेते हैं और लेके पालन पोषण उसका अच्छा से करते हैं।
जी जी जी
तो माँ तो कहलाए कि नहीं, तो माँ बोलते हैं। और किन्नर लोगों का तो बिहाव रच गया है, डॉक्टर रमन सिंह जब मुख्यमंत्री था जब से चालू हो गया है।
जी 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 जी
तो देखिए लोगों की सोच है, देखिए जैसे घर होते हैं तो घर के लिए दरवाज़ा भी तो होना चाहिए, है क्या?
जी जी जी
तो जैसे हम किन्नर हैं, कितनों भी हमारे चेला भी हैं, तो हमारे एक साथी तो होना चाहिए, चाहे हमारे ज़िंदगी पे वो हंसी मजाक करे, चाहे अपने अपना बड़ा मान के हमारे सेवा करे।
एग्जैक्ट जी, माने हाथी हंसी ठिठोली और साथ में कहीं जाना घूमना, तो एक साथी की एक एक ख्वाहिश, एक इच्छा तो होती है आप सबों में भी।
अभी डॉक्टर रमन सिंह मुख्यमंत्री थे तो सत्रह जन के बिहार रचाया किन्नर लोग।
अच्छा जी
तो जब इतना बड़ा मुख्यमंत्री इजाज़त दे दिया तो फिर हमको इजाज़त में क्या है।
आ, धन्यवाद मालती दी। आ, मैं उस गद्दी के विषय में आपसे पूछूंगा और आइए हम चलते हैं कि यहाँ पर आ, किस तरह का गद्दी होता है, क्या आ, उस, उसके रिस्पेक्ट होते हैं, आ, क्या ऐसी मान्यता होती है। देखिए गद्दी पर इस वक्त विराजमान हो चुकी हैं मालती दीदी, और इस गद्दी गद्दी का क्या वैल्यू होता है अपने आप में, इस गद्दी पर क्यों यही विराजमान हो सकती हैं, दूसरा कोई किन्नर इस भवन का इसमें विराजमान हो सकता है कि नहीं, या अगर हो सकता है तो क्यों, या नहीं सकता है तो क्यों नहीं, यह हम सवाल तमाम पूछते हैं। दीदी इस वक्त आप इस हरे रंग के गद्दी पर बैठे हैं, यहाँ पर मोर पंख हैं, तमाम यह सब मोती पिरोए जो है माला है, तो क्या इस गद्दी का क्या वैल्यू है?
इस गद्दी को हर हर कोई को नहीं मिलता है, हर जने को नहीं मिलता है। ये हमारे पीर साहब है, हम इनकी मुरीद हैं। तो मतलब जब इनके मुरीद हुए तो हमको सब मतलब हम मतलब लोगों को जान नहीं जाते हैं, जैसे कोई भी पढ़े लिखे हैं कि कुछ भी होते हैं, मतलब जान जाते हैं कि इसके ये गद्दी के लायक है कि नहीं है। तो जब हम उनके पीर साहब के जब हम मुरीद बने ना, तो हमको डायरेक्टर बोल दिया कि सब चीज़ तेरा है बेटा, बोले सब चीज़ तेरा है। और ये हमारा परंपरा होती है, ये गद्दी हमारी परंपरा होती है, इसमें हम लोग आशीर्वाद देते हैं। जैसे किसी का बुध गिरा हो गया, किसी का मंगल गिरा हो गया, उसको हम गद्दी पे बैठ के काटते हैं और इस गद्दी से हम लोग सिक्का देते हैं। किसी को नज़र हो तो नींबू से उतारते हैं। इस गद्दी में मैं तीन रोज़ बैठती हूँ, शुक्रवार को बैठती हूँ, सोमवार को और गुरुवार को।
अच्छा, उस दौरान आप यह जो है इलाज करते हैं।
छः बजे, हाँ जी, छः बजे बैठती हूँ और आठ बजे उठ जाती हूँ।
अच्छा, तो ये, ये जो गद्दी है इस पे और भी आपके भवन के ये जो अ, है इसमें और अन्य किन्नर हैं, कितने किन्नर यहाँ आपके पास हैं?
अभी हमारे यहाँ दस पंद्रह दस पंद्रह किन्नर हैं।
हाँ? दस से पंद्रह किन्नर हैं, तो क्या सभी इस पे बैठ सकते हैं?
नहीं, जो जैसे हम सेवा किए हैं हमारे बाबा का, तो हमारे बाबा विराजमान कर दिया हमको, तो उस टाइप हमारी कोई सेवा करेंगे तो जैसे हमारे बाबा ने, जैसे हमारे बुजुर्गों ने हमको बैठा लगाया है, तो उस टाइप हम भी हमारे सेवा करते रहेंगे।
जी जी जी। तो वैसा आप उनके सुपुर्द करेंगे।
जैसे हम चिराग लेके खड़े होते हैं तो वहाँ पे हमारे साथ उन खड़े होना चाहिए।
हम्म, हम्म,
अगर कोई बोलेंगे कि गुरु हम तुम्हारा सेवा करेंगे, तुम्हारा गद्दी का, तुम्हारे जाने के बाद में गद्दी परंपरा हमारा हो जाएगा, तो फिर हम बोलते हैं, नहीं तो फिर कोई नहीं बैठेंगे।
हम्म, जी,
तो इसमें हमारा जो पूरी होंगे उसकी फ़ोटो रहेंगे यहाँ बस।
बस। माने अगर उसके आ, कोई पात्र नहीं प्राप्त होता है तो इनके हम जो फोटो है, तस्वीर है, उनको रिखा रख देंगे, किंतु पात्रता अगर
पर इस गद्दी का सेवा करेंगे उन लोग, भले गद्दी गद्दी में नहीं बैठेंगे पर गद्दी का सेवा करेंगे।
जी दीदी, गद्दी पे बैठे बैठे अब आ, खबर के हम आखिरी चरण पर हैं, तो आ, समाज, जिलेवासी नागरिकों को, इस समाज को आप आ, क्या कुछ संदेश देना चाहती हैं और क्या कुछ आप लोगों को भी दर्द होता है जिसको भी बदलाव आने की आवश्यकता है, वह दुख ना हो?
अच्छा देखिए
जी।
लोग बाग देखिए, अभी लोग बाग को खाने पीने में ज़्यादा टेंशन नहीं रहता है, बस हॉस्पिटल के चक्कर में टेंशन रहते हैं। जैसे आजकल के बीमारी जान रहे हो, कुछ भी हो गया तो लाख रुपये से उस पर नहीं होता है, है कि नहीं?
जी
तो जैसे हम जजमान से नाच नाच के लाते हैं तो दो पैसा हमारे मेहमान के लिए जोड़ते हैं, दो पैसा हमारे बीमारी के लिए जोड़ते हैं, दो दो पैसा हमारे नौकर चाकर के लिए जोड़ते हैं, दो पैसा हमारे कोई गरीब है, किसी का बेटी गरीब हो गया तो उसका शादी कराना है, जैसे वो आ गया तो उसके लिए हम समर्थन करने के लिए तैयार रहते हैं।
जी जी हम्म, मदद के लिए जी।
आ, समाज को क्या संदेश देना चाहती हैं कि किस तरह से समाज एक दूसरे के साथ रहे, क्योंकि समाज को तो ऑलरेडी आप संदेश दे ही रही हैं, क्योंकि संदेश यह दे रही हैं आप कि एक ही छत के नीचे तमाम धर्म के किन्नर आपके साथ रहते हैं, धर्म को भुलाकर एक ही धर्म होता है, एकता का जो है आप लोग एक, एक संदेश दे रहे हैं। तो इसके अलावा आप, आप समाज को क्या कुछ कहना चाहेंगी, क्या संदेश देना चाहेंगी, दो लाइनें बताएं।
नहीं, ये नहीं है जैसे मैं, मैं जलाऊं लोभान तो कोई किन्नर अगर बोलेंगे कि मैं धूप जलाऊंगी मंदिर में तो इसके लिए हमको मना नहीं है, नहीं है।
मना नहीं, बिल्कुल बिल्कुल।
आरती उतारूंगा बोलेगा तो नहीं है मना।
हम्म, तो
हम्म, जैसे भी पूजा पाठ करे, हम भी तो दो अगरबत्ती लेके खड़े होते हैं।
जी।
हाँ, जजमान के लिए उनके बाल बच्चा जिए, उनके रोजी रोटी अच्छा रहे, उनके आत्मा शरीर तंदुरुस्त रहे, कि उनके घर जाए तो हमारे आशीर्वाद उनको लगे।
जी। हम्म,
और जैसे मैं बैठी हूँ और जैसे मैं इतने अच्छे बात कर रही, ऐसे हमारे जितना हमारे भारत के किन्नर सब कोई ऐसे हो मेरे जैसे, सब कोई को भाई बेटा भतीजा मान के सबको आशीर्वाद दें, बस।
जी। धन्यवाद। तो आ, यह थी आ, मालती किन्नर जी और इनसे एक छोटा सा हमने रूबरू कराया है आप सबों को मित्रों। आशा है कि किन्नरों के प्रति जो कुछ सवाल मन में पनप रहे होंगे, जिनके विषय में आप जानते नहीं होंगे, उन सवालों के जवाब मिल गए होंगे और एक रिस्पेक्ट, एक आदर ज़रूर इनके प्रति आपके दिल में स्थान पाया होगा। तो इन्हीं सभी शब्दों के साथ मैं आप सबों से विदा लेता हूँ। धन्यवाद। कैमरा सहयोगी पुरुषोत्तम साहू के साथ मैं प्रधान संपादक Mukesh Bharti. जय हिंद।